IRCTC की खबर की ओर। डाटा मोनेटाइजेशन को पॉलिसी को लेकर IRCTC बैकफुट पर है और IRCTC ने इसके लिए कंसल्टेंट नियुक्त करने का अपना ई-टेंडर वापस ले लिया है। माना जा रहा है कि डाटा प्रोटेक्शन कानून बनने तक इस प्रक्रिया पर रोक लगी रहेगी। दरअसल IRCTC एप्लीकेशन के जरिए मिलने वाली सूचनाओं को बेचने का प्लान बना रहा था, लेकिन ग्राहकों की प्राइवेसी को लेकर सवाल उठ खड़े हुए। रेल मंत्रालय और IRCTC को इस अहम मसले पर सफाई भी देनी पड़ी थी। इस खबर पर और ज़्यादा जानकारी के लिए ET Now संवाददाता समीर दीक्षित हमारे साथ मौजूद हैं। समीर, बताइए क्या अपडेट है?
IRCTC को लेकर के बड़ी खबर ये आ रही है कि IRCTC ने अपने डाटा मोनेटाइजेशन प्लान की दिशा में जो कदम उठाया था फिलहाल उस पर रोक लगा दी है। यानी कि जो ई-टेंडर जारी किया था इस डाटा मोनेटाइजेशन के लिए, कंसल्टेंट की नियुक्ति के लिए, उस ई-टेंडर को वापस ले लिया है। पूरी एक्सरसाइज पर फिलहाल रोक लगा दी है। रेल मंत्रालय का तर्क यह है कि जब तक डाटा प्रोटेक्शन बिल पार्लियामेंट में पारित नहीं हो जाता तब तक वो इस पूरी प्रक्रिया पर फिलहाल रुके रहेंगे और जब डाटा प्रोटेक्शन बिल पारित हो जाएगा उसके बाद वो इस पूरी प्रक्रिया को लेकर के नए सिरे से विचार करेंगे और उसके बाद इस दिशा में कदम बढ़ाएंगे। हालांकि एक तर्क ये भी है कि डाटा प्रोटेक्शन, डाटा मोनेटाइजेशन को लेकर के जब ई-टेंडर जारी किया गया था तब कई विवाद उठे थे, कई सवाल उठ गए थे कि जो IRCTC के पास में यूजर डाटा है और विशेषकर जो पर्सनल डाटा है, क्या उसका मुद्रीकरण के लिए इस्तेमाल तो नहीं होगा। मसलन आपका जो उम्र, मोबाइल नंबर, आधार कार्ड, इस तरीके के जो पर्सनल डाटा है, कहीं उसकी प्राइवेसी में कोई दखल तो नहीं हो रहा, कहीं उसका इस्तेमाल तो नहीं होगा। ऐसे तमाम सवाल उठ रहे थे, विवाद उठ रहे थे। हालांकि IRCTC ने स्पष्टीकरण ये दिया था कि किसी भी तरीके के पर्सनल डाटा का इस्तेमाल नहीं होगा, लेकिन फिर भी इन तमाम शंकाओं, सवालों के बीच में अब बड़ी डेवलपमेंट ये है कि IRCTC ने इस ई-टेंडर को वापस ले लिया है और डाटा मोनेटाइजेशन की पूरी प्रक्रिया पर फिलहाल रोक लगा दी है। ये पूरी प्रक्रिया इसलिए की गई थी क्योंकि IRCTC Consultant के जरिए ये जानना चाहता था कि अगर डाटा मोनेटाइजेशन होता है तो किन-किन रास्तों के जरिए रेवेन्यू को हासिल किया जा सकता है। और एक आकलन ये लगाया था IRCTC ने कि सालाना तकरीबन 1000 करोड़ रुपए की कमाई हो पाएगी। लेकिन अब जब तक डाटा प्राइवेसी को लेकर के तमाम सवालों के आ, सही जवाब नहीं मिल जाते तब तक IRCTC इस प्रक्रिया पर आगे नहीं बढ़ेगी और इस पूरी प्रक्रिया पर रोक लगा दी है, यानी कि ई-टेंडर को वापस ले लिया है।
चलिए।